इन होठों से ज़रा काम लीजिए, इन पर हमारा नाम लीजिए, बस इन पर जिक्र होना चाहिए सिर्फ हमारा, चाहे तारीफ़ कीजिए चाहे बदनाम कीजिए। जय हिंद दोस्तों, आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बहुत दिनों बाद हमारी मुलाकात हो रही है। आज हम लोग जो चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं वो है सिलोजिज्म। सिलोजिज्म एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। आने वाले जो चैप्टर्स हैं, कथन निष्कर्ष, कथन अवधारणा, पूर्वधारणा, इन सब के लिए ये चैप्टर समझना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। तो आज इसकी शुरुआत करने जा रहे हैं हम लोग। अब सिलोजिज्म होता क्या है, कैसे कैसे इस पर सवाल बनते हैं, दो चार बातें इसकी जान लेते हैं। देखो, सबसे पहले तो आता है इसमें कि कुछ ए बी है, ये आता है पहला सेंटेंस तो होगा ये। देखो, ये तो होगा कथन, और फिर आपको दो कथन देकर और दो निष्कर्ष देगा, और फिर आपसे पूछेगा कि बताइए कौन सा निष्कर्ष कथन के अनुसार सही है। अब इसका एक तो होगा ओरिजिनल डायग्राम, ओरिजिनल डायग्राम, और एक होगा इसका इसकी रेंज। हम दोनों ही चीज़ें जानेंगे कि रेंज तो क्या होती है और ओरिजिनल डायग्राम क्या होता है। सबसे पहले बात करते हैं हम कुछ ए बी है। कुछ ए बी है, इसका ओरिजिनल डायग्राम क्या बनेगा? इसका ओरिजिनल डायग्राम बनेगा कि ये तो हो गए ए, ये हो गई बी। कुछ ए जो थे, ये वाले जो ए थे, ये वाले जो ए थे, ये बी बी है, ये है इसका मतलब। लेकिन इसकी रेंज कहाँ तक जा सकती थी? इसकी रेंज यहाँ तक जा सकती थी कि कुछ कुछ ए जो है वो बी है। मान लीजिए ए ये पूरे होते और अगर बी इसके अंदर भी आते तब भी आप यही कहते कि भाई कुछ ए जो है जो सिर्फ इस एरिया में आ रहे हैं वो बी है। आप इसको ऐसे समझो कि जैसे मान लीजिए मेरे पास ये एक कागज़ है, ये एक कागज़ आपको दिख रहा है। मैं कहूँ कि कुछ रिमोट जो है वो कागज़ है, तो इसका सही चीज़ तो ये है कि अभी तो ये ऐसे दिख रहा है कि कुछ रिमोट और कुछ कागज़, लेकिन अगर ये रिमोट सारे के सारे इसके अंदर भी आ जाते तब भी आप ये कहते कि भाई कुछ कागज़ जो है वो रिमोट है। तो ये इसकी रेंज हो गई। आपको रेंज और ओरिजिनल दोनों ही पता होना चाहिए। आंसर हमें जो देना है वो देना है ओरिजिनल के हिसाब से। रेंज कहाँ काम में आएगी, रेंज के लिए आगे हम पढ़ेंगे, लेकिन अभी आप ये चीज़ ध्यान रखना, जितना कहा जाए उतना तो है ये, लेकिन अगर हम सोचें कि भाई आगे और कैसे इसका डायग्राम बन सकता था तो वो है ये। ठीक है, आगे चलो। दूसरा बनता है इसमें कि सभी ए जो है, सभी ए बी है, सभी ए बी है, इसका मतलब क्या हुआ कि सारे के सारे जो ए हैं, सारे के सारे जो ए हैं, सारे के सारे बी हैं। तो ओरिजिनल डायग्राम तो बना इसका ये, लेकिन इसकी रेंज क्या हो सकती थी? रेंज ये हो सकती थी। रेंज का मतलब है आपके दिमाग की उपज, सिर्फ रेंज का इतना सा मतलब है, इसके अलावा कुछ भी मतलब नहीं है इसका।
ए भी यही होता और बी भी यही होता। आप मुझे बताओ अगर ये डायग्राम नहीं बना हुआ होता तो आप रेंज में क्या कहते हैं कि भाई सभी ए जो है सारे के सारे बी है, लेकिन वास्तविकता में ऐसा होना जरूरी नहीं है। वास्तविकता में ये जरूरी है कि सारे के सारे जो ए हैं सारे के सारे बी हैं, लेकिन सारे के सारे बी जो हैं वो ए हो जाए ये नेसेसरी नहीं है, ये जरूरी नहीं है, ये बात आप ध्यान रखना। मतलब ये इसकी एक रेंज बन गई, आपको इस तरीके से इसको करना है। ये रेंज आपने समझ ली और दो चार पाँच दस सवाल आज की क्लास के बाद आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, ये बात आप ध्यान रखना। एक है कोई ए जो है वो बी नहीं है, तो भाई कोई भी ए जो है वो बी नहीं है तो इसको हम दूर दूर बना लेंगे, ये बी हो गया। इन दोनों में कोई संबंध नहीं है, इसकी कोई रेंज भी नहीं बन सकती, भाई ये यहाँ इतनी दूर है यहाँ आगे बना लो तो इसकी कोई रेंज नहीं बन सकती। आपके जो मेन क्वेश्चंस बनते हैं वो केवल इन्हीं दो चीजों पर बेस्ड है, समझ गए आप। कुछ ए बी है तो ये कुछ ए जो है वो बी आ गए, और कुछ ए केवल इस पोर्शन वाले वो जो है वो बी है। सिर्फ इतनी सी बातें आपको ध्यान रखनी। अब इस पर क्वेश्चन कैसे कैसे बन सकते हैं, देखो आप, जैसे आपको दे दिया कि कुछ ए जो है वो बी है, ये कथन की बात कर रहा हूं मैं, स्टेटमेंट की। दूसरा दे दिया आपको कि सभी बी सी है, ये दो बातें आपको दे दी। एक तीसरी और ले लो कि कुछ सी जो है वो डी है। ये तीन कथन आपको दिए हुए हैं। तो पहले तो इसका आप डायग्राम बनाएं। डायग्राम जो बनाना है वो ओरिजिनल डायग्राम के हिसाब से बनाना है, ओरिजिनलिटी में जो दिया हुआ है उसके हिसाब से। कैसे? जैसे इसने पहले बात कही कुछ ए जो है वो बी है, तो भाई ये ए हो गए, कुछ ए जो है वो बी हो गए, ये आ गए, कुछ ए बी है, सिर्फ इतना सा। होने को ये ऐसा भी हो सकता था, मैं इस डायग्राम को ऐसे भी बना सकता था, ये देखो ऐसे भी बन सकता था ये कि कुछ ए जो है वो बी है। आप इसको भी यही कहोगे कि कुछ ए जो है वो बी है, तो ये डायग्राम ऐसे भी बन सकता था। लेकिन ये जो है ये है इसकी रेंज, ये इसकी रेंज है, आपको ओरिजिनलिटी के हिसाब से देखना है। ऐसा हो सकता था, है नहीं ऐसा। तो कुछ ए जो है वो बी हो गए, सभी बी जो है वो सी है, सारे के सारे जो बी हैं सारे के सारे सी हैं, ये आ गया। अब ये डायग्राम ऐसे भी बन सकता था कि ये ए हो गया, ये बी हो गया। अगर सी पूरा यहां से आता तब भी आप लोग यही कहते, आप क्या कहते हैं कि भाई सभी बी जो है वो सी है, क्या सारे के सारे जो बी है क्या सारे के सारे सी नहीं है? सारे के सारे बी जो है सारे के सारे सी है। तो ये चीज आपको रेंज में देखनी है, अभी यहां काम में नहीं आएगी, इसको छोड़ दीजिए, आगे चलें आप।
नेक्स्ट आप देखें, कुछ सी जो है वो डी है, कुछ सी डी है, कुछ सी डी है, तो भाई कुछ सी जो है वो डी है, वो ये पोर्शन आ गया। आप चाहते तो इसको ऐसे भी बना सकते थे कि भाई ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया। आप चाहते तो ये वाले भी डी हो सकते थे, आप इसको भी यही कहते कि भाई कुछ डी जो है, कुछ सी जो है वो डी है। देखो आप ये जो इस पोर्शन में आ रहे हैं, ये जो इस पोर्शन में आ रहे हैं, ये सी जो है वो डी है, लेकिन ऐसा कहा नहीं है, ये हमारी रेंज है, ये हमारे दिमाग की उपज है। ओरिजिनलिटी में तो यही है, ओरिजिनलिटी में आपको जितना कहा जाए आपको सिर्फ उतना करना है, ये बात आप ध्यान रखें, ठीक है। तो ओरिजिनल डायग्राम बनाइए, अब इसके हिसाब से ही हम आंसर देंगे। अब मान लीजिए इसने निष्कर्ष अपने से पूछे होते, ये कहता है कि पहला निष्कर्ष जो है वो ये है कि कुछ ए जो है वो डी है। दूसरा निष्कर्ष अपने से पूछा होता कि कुछ सी, कुछ सी जो है वो ए है। एक निष्कर्ष अपने से पूछ लेता कि कुछ बी जो है वो ए है। एक पूछता कि कुछ डी जो है, कुछ डी बी है। ये बातें अपने से पूछ लेता, तब हम क्या करते हैं, किसको तो सही कहना है किसको गलत कहना है। अब इससे पहले एक चीज और जाने आप कि जो निष्कर्ष, निष्कर्ष कहते किसे हैं, निष्कर्ष से मतलब क्या हुआ। जैसे निष्कर्ष का मतलब हुआ आपने कोई बात कही और इससे सामने वाला कोई निष्कर्ष निकाल ले। जैसे एक नेताजी किसी रैली में गए और नेताजी ने वहां जाके कहा कि अगर आप मुझे वोट देते हैं तो आपको इस बार जो है मैं आपको पूरी कॉलोनी में पानी की सुविधा उपलब्ध करा दूंगा, अगर आप मुझे वोट देते हैं तो। नेताजी ये बात कह के और निकल गए। इससे आपने क्या निष्कर्ष निकाला? आपने निष्कर्ष ये निकाला कि अगर नेताजी को वोट नहीं दिया तो हमारी कॉलोनी में पानी नहीं आएगा। तो कथन तो क्या था कि आप मुझे वोट दीजिए मैं आपको पानी दूंगा, और स्टेट आपने जो उससे निष्कर्ष निकाला वो निष्कर्ष ये निकाला कि अगर नेताजी को वोट नहीं दिया, इनको वोट नहीं दिया तो कॉलोनी में पानी नहीं आएगा। जैसे मान लीजिए मैंने आपसे कहा कि आप मेहनत कीजिए, मेहनत करोगे तो नौकरी लग जाओगे, ये बात मैंने कही, लेकिन आपने इससे निष्कर्ष क्या निकाला? आपने निष्कर्ष निकाला कि अगर मैंने मेहनत नहीं की तो मैं नौकरी नहीं लगूंगा। बस यही बात है इसमें समझने वाली मोटी मोटी जो है, इसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं है ऐसा विशेष। तो जितना कहा जाए उतना ये कर लिया, ये इसने कहा था हमसे, लेकिन हमने क्या क्या निष्कर्ष निकाला वो रेंज बनती है हमारी। अब जो चीज सही है वो तो हंड्रेड परसेंट सही होगी, जो चीज सही है वो हंड्रेड परसेंट सही है। भाई अगर सूरज पूरब से उगता है तो आप चाहे अमेरिका में जाके कहो, चाहे इंग्लैंड में जाके कहो, चाहे हिंदुस्तान में कहो, चाहे किसी ढाणी में जाके कहो, सूरज पूरब से ही उगेगा। हर आदमी यही बात कहेगा कि सूरज पूरब से उगता है। ये बात यूनिवर्सल ट्रूथ है। तो जो बात सभी जगह सही हो वो हंड्रेड परसेंट सही, यानी जो बात ओरिजिनल डायग्राम में और रेंज में दोनों में सही है तो वो हो गया हंड्रेड परसेंट सही, और जो दोनों में ही गलत है वो रॉन्ग आ जाएगा, ये दोनों में गलत है। लेकिन एक चीज ऐसी होगी जो एक में सही होगी, ओरिजिनल डायग्राम में हो सकता है सही हो, रेंज में नहीं बन रही हो, या ओरिजिनल में बन रही हो रेंज में, ओरिजिनल में नहीं बन रही हो, रेंज में बन रही हो। तो जो चीज एक जगह सही हो एक जगह गलत हो तो इसको हम लेंगे पार्शियल रॉन्ग। अब ये पार्शियल रॉन्ग क्यों लेंगे साहब, इसके भी मैं आपको कारण बताऊंगा आगे। पहली चीज, कुछ ए जो है वो डी है, कुछ ए डी है। आप एक बात बताओ, कुछ ए जो है क्या वो डी है क्या? अभी तो नहीं है, लेकिन क्या हो सकते थे क्या? अभी मैंने आपको बताया पार्शियल रॉन्ग का कंसेप्ट। देखो कुछ ए डी है, अभी तो नहीं है, लेकिन क्या हो सकते थे? देखो आप, ये ए हो जाते, ये बी होते, ये सी हो जाते। इसने कहा था कुछ सी डी है, तो भाई डी सारे ये भी तो हो सकते थे। अगर डी सारे ये हो जाते तो आप देखते कि कुछ सी डी है, ये बात तो फुलफिल हो रही है, लेकिन इसने अपने से सिर्फ इतना कहा था कि कुछ सी डी है, इसने ये नहीं कहा था कि डी जो है वो ए बी होंगे, लेकिन ये हो सकता है ऐसा, ये रेंज है इसकी। तो ये बात कुछ ए डी है, कुछ ए डी है, इसमें तो नहीं है। ये हमारा ओरिजिनल डायग्राम था, यानी जितना इसने कहा उतना किया हमने, लेकिन ये हमारी रेंज है। तो ये चीज ओरिजिनल डायग्राम में तो नहीं है, लेकिन ये रेंज में है। तो ये ना तो सही हुई पूरी तरह, ना पूरी तरह गलत हुई, तो इसको हम लेंगे पार्शियली रॉन्ग। ठीक है, आगे चलिए दूसरे पे। दूसरा इसने कहा कुछ सी जो है वो ए है, कुछ सी ए है। देखो कुछ सी जो है वो ए है, वो इसलिए हो गए क्योंकि कुछ बी जो थे वो ए थे, तो ये वाले जो सी है वो ए हो गए। तो इस ये बात जो है वो यहां भी सही है, आप कहीं भी चले जाओ बी तो आएगा तो सी के अंदर ही, और कुछ ए जो है वो हंड्रेड परसेंट बी होंगे, तो ये बात पूरी तरह सही है। आप ओरिजिनल डायग्राम में देखो चाहे इसके रेंज में देखो, अगर आप ये रेंज समझ गए तो फिर इसके बाद इस चैप्टर में प्रॉब्लम आने वाली नहीं है आपको। तीसरी बात, कुछ बी जो है वो ए है। भाई कुछ बी जो है क्या वो ए है क्या? बिल्कुल है, और हर केस में होंगे क्योंकि कुछ ए जो है वो बी है। भाई कुछ लड़के काले हैं तो भाई कुछ काले जो है वो लड़के भी तो होंगे, दोनों चीजें एक ही है, ठीक है, ये ध्यान रखना आप। तो कुछ बी जो है वो ए है, तो ये बात पूरी तरह सही है। नेक्स्ट देखो, कुछ डी बी है, कुछ डी जो है वो बी है, क्या इस कंडीशन में है क्या? आपको सिर्फ यही बात ध्यान रखनी है कि इस कंडीशन में है या नहीं है, क्या ऐसा हो सकता है। अगर आपने ये बात समझ ली कि क्या ऐसा हो सकता है तो फिर इस चैप्टर में कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। कुछ डी जो है वो बी है, इस कंडीशन में है क्या? नहीं है, लेकिन क्या हो सकते थे? बिल्कुल हो सकते थे। कैसे हो सकते थे कि ये ए हो जाते, ये बी, ये सी। अगर मैं डी को अगर मैं डी को यहां से बना देता, ये डी हो जाता, तब भी आप यही कहते हैं कि कुछ सी जो है वो डी है, और भाई इस डी के अंदर बी भी आ गया और ए भी आ गया, तो ये बात ना पूरी तरह सही है ना पूरी तरह गलत है। तो भाई इस केस में तो हो रही थी लेकिन इस केस में नहीं हो रही थी, तो फिर ये बात जो है वो पार्शियली रॉन्ग है। तो ये दो पार्शियली रॉन्ग हो गए। अब आपके दिमाग में फिर एक डाउट है कि सर ये पार्शियली रॉन्ग जो है वो सही है या गलत है? तो भाई इसको हम गलत ही मानेंगे, और गलत मानेंगे तो फिर पार्शियली रॉन्ग क्यों? तो जब ये संभावना वाले क्वेश्चन हम लोग पढ़ेंगे तो उसमें ये चीज बहुत काम में आएगी। ठीक है, क्लियर है? क्वेश्चन करते हैं। देखो क्वेश्चन आपको इस तरीके से मिलेगा कि नीचे दिए गए प्रत्येक प्रश्न में तीन कथन और उसके बाद दो निष्कर्ष, एक और दो दिए गए हैं। आपको दिए गए तीनों कथनों को सत्य मानना है। देखो इसमें ये कई बार ऐसे क्वेश्चन देता है, कुछ कुत्ते बिल्ली हैं, कुछ बिल्ली गधे हैं, कुछ मूर्ख हैं, इस तरीके के। तो आपको सब चीजों को सही मानना है। आप जानते हो कुछ कुत्ते जो हैं वो बिल्ली नहीं है, लेकिन आपको इसको सही मानना है। इसके आगे क्या दिया हुआ है, भले ही वे सर्वज्ञात तथ्यों से भिन्न देखते हो, यही बात जो मैंने आपको कही अभी। सभी निष्कर्षों को पढ़िए और फिर तय कीजिए कि दिया गया कौन सा निष्कर्ष दिए गए तीनों कथनों को तार्किक रूप से अनुसरण करता है, भले ही वह सर्वज्ञात तथ्य कुछ भी हो। कथनों और उनके बाद दिए गए निष्कर्षों को पढ़िए और उत्तर दीजिए। देखो पहला, ये हमारे कथन दिए हुए हैं, इन कथनों के हिसाब से जो है हमें इसकी रेंज बनानी है, इसका डायग्राम बनाना है। तो पहला दिया हुआ था सभी डिब्बे जो है वो मेज है। देखो सारे के सारे जो डिब्बे हैं क्या वो सारे के सारे मेज है क्या? तो ये हो गया मेज। आगे सभी खिड़कियां जो है वो भी मेज है, सारी की सारी खिड़कियां मेज है। आप में से कई बच्चे गलती ये करेंगे कि इसको खिड़कियों को यहां बना देंगे, लेकिन मैं कह रहा हूं जितना इसने कहा है आपको सिर्फ उतना ही करना है, जितना इसने कहा सिर्फ उतना करना है। तो सभी खिड़कियां मेज है तो खिड़कियां आ जाएगी यहां पर, ये खिड़कियां आ गई। सभी मेज जो है वो पंखे हैं, सारे के सारे जो मेज हैं वो सारे के सारे पंखे हैं, तो भाई सारी की सारी मेज जो है वो पंखे हैं, वो यहां आ गई। आप इन खिड़कियों को इसके अंदर भी रख सकते थे, लेकिन वो है इसकी रेंज, वो है हमारे दिमाग की उपज। लेकिन अभी इसने जितना कहा है हम सिर्फ उतना करेंगे, इससे आगे नहीं। अब निष्कर्ष देखो, पहला निष्कर्ष था सभी खिड़कियां पंखे हैं, सारी की सारी जो खिड़कियां हैं क्या वो पंखे हैं क्या? एक बात बताओ, ये मेज से बाहर खिड़कियां कभी जानी है नहीं? भाई आप इसको ऐसे समझें कि मेरे पास मान लीजिए ये ग्लास है, ये ग्लास है, मैं कह रहा हूं सारे के सारे रिमोट जो हैं वो पेपर हैं, तो सारे के सारे रिमोट पेपर के अंदर आ गया। और फिर मैं कहूं कि सारे के सारे पेपर जो है वो ग्लास है, तो देखो ये ग्लास इसके अंदर आ गया। अब ये रिमोट जो है वो कभी कागज से बाहर नहीं जा सकता, कागज जो है वो कभी कांच से बाहर नहीं जा सकता। तो इसका मतलब सारे के सारे जो रिमोट है क्या वो हंड्रेड परसेंट का ये जो कांच है वो होंगे क्या? बिल्कुल होंगे। ठीक है, तो यही बात आपको ध्यान रखनी थी।
तो सभी खिड़कियां पंखे हैं, सारी की सारी खिड़कियां जो है क्या वो पंखे होंगे, और वो हर केस में होंगी, बिल्कुल हर केस में होगी। आप कोई सा भी डायग्राम बना लीजिए, मेज से बाहर खिड़कियां कभी नहीं जा सकती और मेज जो है वो पंखे से बाहर नहीं जा सकता। तो इसका मतलब ये बात पूरी तरह सही है, ये ओरिजिनल में भी सही है, आप कोई सी भी इसकी रेंज बनाओ उसमें भी सही होगा। आगे चलिए, दूसरा देखो, कुछ मेज जो है वो डिब्बे हैं, कुछ मेज जो है वो डिब्बे हैं, कुछ मेज, ये देखो ये मेज, क्या ये डिब्बे हैं क्या? जब सारे के सारे डिब्बे मेज में हैं तो कुछ मेज तो डिब्बे होंगे ही होंगे, हंड्रेड परसेंट होंगे। तो ये बात भी पूरी तरह सही है। तो इसका पहला और दूसरा दोनों ही निष्कर्ष जो है वो सही है। कहाँ दिख रहा है आपको? ये रहा ये ऑप्शन, यदि निष्कर्ष एक और दो दोनों सत्य है। ठीक है, आगे चलिए, दूसरा देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन, कुछ खंबे जो है वो लाइटें हैं। देखो ध्यान से समझना इसको, कुछ खंबे जो हैं वो लाइटें हैं, तो ये लाइटें हो गई। सभी लाइटें बल्ब हैं, सारी की सारी लाइटें जो हैं वो बल्ब हैं, तो सारी लाइट ऊपर से ये आ जाएंगे बल्ब। फिर कुछ बल्ब तार हैं, अब देखो कुछ बल्ब तार हैं, आप चाहते तो इसको यहां से भी बना देते, लेकिन नहीं, जितना कहा जाए उतना ही करेंगे हम। ये तार बस, आप चाहते तो इसको ऐसे भी बना देते कि ये खंबे, ये लाइटें, ये बल्ब। इसने कहा था कुछ बल्ब जो है वो तार है, तो भाई बल्ब ये वाले भी तो थे, मैं ये तार भी कर सकता था, लेकिन ये है इसकी रेंज। ओरिजिनल डायग्राम में तो आपसे जितना कहा जाए सिर्फ उतना ही करना है। अब देखो आप, पहला, कुछ खंबे जो है वो बल्ब हैं, कुछ खंबे जो हैं वो बल्ब है क्या भाई? अगर मान लीजिए कुछ लाइटें जो हैं, कुछ लाइटें खंबे हैं और सारी की सारी लाइटें बल्ब है, तो ये बात तो हंड्रेड परसेंट होगी होगी। तो ये बात सही है, कुछ खंबे बल्ब हैं, ये हर केस में सही होगा। आप चाहे खंबे और बल्ब, बल्ब को कहीं भी ले जाओ, लेकिन सारी की सारी अगर लाइटें खंबे हैं, बल्ब हैं, तो भाई ये खंबे भी होंगे। कुछ बल्ब जो है, कुछ खंबे जो हैं वो हंड्रेड परसेंट बल्ब होंगे। तो पहली बात पूरी तरह सही है। दूसरी, कुछ लाइटें तार है, कुछ लाइटें जो है वो तार है। अब देखो इस केस में तो ये नहीं है, इस केस में तो ये नहीं है, लेकिन क्या ऐसा हो सकता था? बिल्कुल हो सकता था। ये खंबे हो जाते, ये लाइटें हो जाती, ये बल्ब हो जाते, और अगर तार यहां से आ जाते, हमें सिर्फ इतना कहा गया है कि कुछ बल्ब जो है वो तारे हैं, कुछ बल्ब जो है वो तारे हैं। क्या ये बात यहां सही सिद्ध नहीं हो रही है? अगर आप देखो तो ये ये जो पोर्शन है, हमें सिर्फ इतना देखना है कि कुछ बल्ब जो है वो तारे हैं, हंड्रेड परसेंट दिख रही है। तो भाई ये इसकी रेंज है, तो एक जगह ये सही है, एक जगह ये गलत है, तो ये हो गया पार्शियली रॉन्ग, और पार्शियली रॉन्ग को आपको गलत ही मानना है। तो इसमें केवल पहला निष्कर्ष सही है यदि केवल फर्स्ट निष्कर्ष सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ।
अगला क्वेश्चन था सभी इमारतें सड़क हैं। देखो सारी की सारी जो इमारतें हैं सारी की सारी सड़क है, सारी की सारी सड़क है। इसके बाद सभी सड़कें जो हैं वो ट्रक है, सारी की सारी सड़कें जो हैं वो ट्रक है। इसके बाद सभी ट्रक पहाड़ है, सारे के सारे ट्रक पहाड़ है, तो पहाड़ इसके ऊपर से आ जाएगा। ये इसकी एक डायग्राम बन गया। अब पहली चीज, सभी इमारतें पहाड़ है, सभी इमारतें जो हैं क्या वो पहाड़ है क्या? सभी इमारतें जो हैं क्या वो पहाड़ है? तो बिल्कुल है। और आप कोई सा भी इसका डायग्राम बना लीजिए, ये इमारत कभी निकल के पहाड़ से बाहर नहीं जा सकती, ये बात आप मान के चले, तो ये बात पूरी तरह सही है। और इसने कहा कुछ पहाड़ सड़क है, अरे भाई जब रिंग के ऊपर रिंग आ रही है तो ये कुछ वाला तो हंड्रेड परसेंट सही होगा। <coughs> कुछ पहाड़ सड़कें हैं, भाई पहाड़ के अंदर ही तो आ रही है सड़कें। आप इसको ऐसे समझे कि जैसे सबसे पहले ये थी इमारतें, ये सारी की सारी इमारतें जो हैं ये हो गई हमारी, इसको मान लेते हैं सड़क, ये सड़क हो गई। और उसके बाद ट्रक, इसको मान लेते हैं ट्रक, ये जो हो गया ये ट्रक हो गया। और ट्रक के बाद ये आ गया पहाड़, तो ये आ गया पहाड़, इसको यहाँ रख लीजिए। तो भाई आप कोई सा भी डायग्राम बना लो, ये जो इमारत है ये कभी इस मोबाइल से बाहर नहीं जा सकती, और जब मोबाइल से बाहर नहीं जाएगी तो ये तो इससे बाहर तो जाने का सवाल ही नहीं है। अब कोई आपसे पूछे कि ये जो रिमोट है क्या ये कागज ये है क्या, ग्लास है क्या, तो भाई ये तो इसके अंदर ही है, तो हंड्रेड परसेंट होगा ये तो। तो ये बात आपको समझने वाली थी। तो कुछ इमारत, कुछ पहाड़ जो है वो सड़कें हैं, ये बात पूरी तरह सही है। तो इसके दोनों ही निष्कर्ष सही है, पहला और दूसरा। ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ। नेक्स्ट था कुछ चम्मच कटोरे हैं, कुछ चम्मच जो है वो कटोरे हैं। देखो कुछ चम्मच जो है वो कटोरे हैं, तो ये कटोरे यहां आ गए। और कुछ पेन चम्मच और कटोरे दोनों हैं। अब देखो इसने कहा है कुछ पेन जो है वो चम्मच और कटोरे दोनों हैं, तो भाई दोनों को कहां से लिया जाए, तो यहां से ले लिया मैंने, ये हो गए पेन। कुछ पेन, देखो ये चम्मच भी आ गई और कटोरे भी आ गए, दोनों चीजें आ गई। फिर कुछ कांटे कटोरे हैं, कुछ कांटे जो हैं वो कटोरे हैं, तो भाई कांटे यहां आ गए। ये हमारा डायग्राम बन गया। अब इसके अलावा कांटे इस पूरे पर से भी हो सकते थे, इस यहां से भी हो सकते थे कांटे, कि चम्मच पूरा उसके अंदर आ जाता। ये चम्मच है, ये कटोरे हैं और ये पेन है। हमें सिर्फ इतना बताना था कुछ कांटे जो है वो कटोरे हैं, तो ये यहां से भी आ सकता था, लेकिन ये इसकी रेंज है, ओरिजिनल नहीं है। हमें आंसर ओरिजिनल के हिसाब से देना है। तो पहली बात कि कुछ कांटे चम्मच है, कुछ कांटे जो है वो चम्मच है क्या इस केस में? इस केस में तो आप कहेंगे जी ओरिजिनल में तो नहीं है, लेकिन अगर रेंज की बात करूं तो क्या रेंज में है? बिल्कुल है रेंज में। ये देखो रेंज में ये ये चम्मच थे और ये कांटे हैं, तो ये इसके अंदर आ गए। तो भाई ये डायग्राम, ये चीज जो है वो ना तो पूरी तरह सही है ना पूरी तरह गलत है, तो इसको हमने मान लिया पार्शियली रॉन्ग है, ना सही है ना गलत है। दूसरा, कुछ पेन जो है वो काटे हैं, कुछ पेन काटे हैं, कुछ पेन जो है वो काटे हैं। क्या है क्या इस केस में? अगर आप देख पा रहे हो तो इस केस में तो नहीं है, लेकिन क्या हो सकते थे क्या? बिल्कुल हो सकते थे। देखो कैसे हो सकते थे। ये चम्मच, ये कटोरे, ये पेन और ये कांटे की बात हो रही थी, तो कांटे वो इधर से भी ले सकते थे हम। ये कांटे आप देखोगे कि कांटे और पेन जो है, इसने यही कहा है कुछ पेन कांटे हैं, कुछ पेन जो है क्या वो कांटे हो गए क्या? देखो इस पोर्शन में जो आ रहे हैं, लेकिन ये हुआ कहाँ? ये हो रहा है रेंज में। तो भाई एक जगह ये चीज गलत है, एक जगह सही है, तो ये भी क्या हुई? ये भी पार्शियली रॉन्ग हुई। तो ना तो ये पूरी तरह सही है ना पूरी तरह गलत है, तो ये दोनों ही गलत हो गए। यदि न तो निष्कर्ष एक और न ही निष्कर्ष दो सत्य है, ये दोनों ही गलत हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला देखो, सभी चूड़ियां जो है वो अंगूठियां हैं। <clears throat> सभी चूड़ियां जो है, सभी चूड़ियां जो है वो अंगूठियां हैं। भाई सारी की सारी जो है वो अंगूठियां हैं, तो अंगूठियां ये हो गई। इसके बाद सभी अंगूठियां खिलौने हैं, सारी की सारी अंगूठियां जो है वो खिलौने हैं, तो भाई खिलौने ये आ गए। इसके बाद कुछ खिलौने जो है वो गुड़िया है, कुछ खिलौने गुड़िया है, तो गुड़िया को हम लोग इधर ले लेंगे। आपको, आप चाहते तो इसको और बड़ा बना सकते थे, लेकिन ऐसा करना नहीं है आपको। आप चाहते तो इसको ऐसे भी बना सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं करना। क्यों नहीं करना? क्योंकि इसने सिर्फ इतना कहा है कि कुछ खिलौने जो है वो गुड़िया है, ठीक है। अब देखो पहला निष्कर्ष देखो कि कुछ अंगूठियां जो है वो चूड़ियां हैं, कुछ अंगूठियां जो है क्या वो चूड़ियां हैं क्या? ये रही देखो अंगूठियां, और ये चूड़ियां ये थी। कुछ चूड़ियां जो है, कुछ अंगूठियां जो है क्या वो चूड़ियां हैं क्या? तो वो तो हंड्रेड परसेंट होगी भाई, ये इसके अंदर ही है, तो ये बात पूरी तरह सही है। कुछ अंगूठियां जो है वो चूड़ियां हैं, ये बात सही है। कुछ गुड़ियां जो है वो अंगूठियां हैं, कुछ गुड़िया जो है वो अंगूठियां हैं, है क्या इस केस में? नहीं है इस केस में, लेकिन क्या हो सकती थी? बिल्कुल हो सकती थी। ये चूड़ियां, ये अंगूठियां और ये हो जाते हैं आपके खिलौने। और अगर मैं इस गुड़िया को यहां से ले लेता, अगर मैं गुड़िया को यहां से ले लेता, ये गुड़िया हो जाती, तो आप कह देते कि ये सारी अंगूठियां इसके अंदर आ जाती, सारी चूड़ियां इसके अंदर आ जाती। लेकिन ये है हमारी रेंज। इसने जो बात कही थी आखिरी, इसने कहा है कुछ खिलौने गुड़िया है। देखो आप अगर ये पूरा यहां से आ गया तो ये जो इस एरिया में आ गए, ये खिलौने जो है वो गुड़िया है, तो ये बात तो हमारी सही हो रही है। लेकिन इसने कहा सिर्फ इतना ही था कि कुछ खिलौने गुड़िया, ये नहीं कहा कि अंगूठियां भी गुड़िया है। तो इस इसलिए ये बात जो है ये इस केस में तो हो रही है सही, लेकिन इस केस में है गलत, तो ये है पार्शियली रॉन्ग। ये पार्शियली रॉन्ग है और पार्शियली रॉन्ग को हम लोग गलत ही मानते हैं। तो केवल निष्कर्ष एक सही है, पहली चीज सही है, ठीक है। नेक्स्ट।
अब आप बार बार यही सोच रहे होंगे कि सर ये पार्शियली रॉन्ग फिर लिया ही क्यों है हमने, अगर ऐसा सब कुछ हो रहा हो तो। मैं आपसे कह रहा हूं कि एक क्लास है जिसमें दो टाइप के बच्चे बैठे हुए हैं। दो टाइप के बच्चे ये हैं कि कुछ तो है ईमानदार और कुछ है बेईमान। अब अगर कोई बाहर से आदमी आए और वो ये कहे आपसे कि भाई इस क्लास में किस टाइप के बच्चे बैठे हैं, आपको नहीं पता कि ये जो सामने बच्चा बैठा है ये ईमानदार है या बेईमान है, तो फिर आप क्या कहेंगे? आप उसके लिए ये करेंगे, आप जो सामने वाला आदमी है उसको ये कहेंगे कि साहब ये हो सकता है ये ईमानदार हो या हो सकता है ये बेईमान हो, लेकिन दोनों में से एक जरूर है, ये बात पक्का है। अगर ये लड़का ईमानदार नहीं है तो बेईमान होगा, और अगर ये बेईमान नहीं है तो ये ईमानदार होगा। ये दो बातें। तो ये है अथवा वाली कंडीशन। जैसे आप टेंथ का पेपर देकर आते थे, ट्वेल्थ का देकर आते थे, तो एक अथवा आता था कि या तो आप मेन क्वेश्चन को कर दीजिए या जो अथवा के बाद में है, ये एक ऑप्शन मिलता था आपको कि दोनों में से कोई एक सही होना चाहिए या दोनों में से कोई एक आप कर सकते हैं। तो बस इसी पर बेस्ड ये सवाल है, ये पार्शियली रॉन्ग इसमें काम में आएगा। देखो सभी इरेजर पेंसिल है, सभी इरेजर जो है वो पेंसिल है, तो ये पेंसिल हो गई। कुछ पेंसिल जो है वो पेन है, कुछ पेंसिल जो है वो पेन है, तो पेन यहां आ गया भाई। कोई पेन पेपर नहीं है, कोई भी पेन जो है वो पेपर नहीं है, तो पेपर इधर आ गया। ये बात आपके समझ में आ गई। ये है इसका ओरिजिनल डायग्राम, यानी जितना जितना इसने कहा उतना उतना मैंने बना दिया। पहली बात, कुछ इरेजर पेपर है, कुछ इरेजर जो है वो पेपर है। है क्या इस कंडीशन में? इस कंडीशन में तो नहीं है, लेकिन क्या हो सकते थे? क्या बिल्कुल हो सकते थे। अब वो कैसे हो सकते थे ये जानो आप। ये इरेजर, ये पेपर, सॉरी ये पेंसिल थी, ये पेंसिल, और ये है आपके पेन। इसने सिर्फ ये कहा है कि कोई भी पेन जो है वो पेपर नहीं है, यानी पेपर इससे दूर बढ़ना चाहिए। तो अगर मैं इसको ऐसे बना लेता कि इसको इधर ले लेता और पेपर इधर कर देता, ये पेपर हो जाते, तब भी तो कोई भी पेन जो है वो पेपर नहीं है, ये बात तो सही है। तो बस इस केस में जो है ये बात सही हो जाती। <coughs> तो इस केस में नहीं हो सकता, इस केस में हो सकता है। तो ये बात जो है ये पार्शियली रॉन्ग है, ना तो ये पूरी तरह सही है ना ये पूरी तरह गलत है। ये पहली चीज क्लियर हो गई। दूसरी चीज, दूसरा इसने कहा कोई भी पेपर इरेजर नहीं है, कोई भी पेपर जो है वो इरेजर नहीं है। तो देखो कोई भी पेपर इरेजर नहीं है इस केस में तो सही है ये बात, लेकिन इस केस में अगर देखा जाए तो कोई भी पेपर जो है वो इरेजर है, तो इस केस में गलत है। तो भाई इस मैंने आपको पहले भी कहा था कोई कई चीजें ऐसी है जो ओरिजिनल डायग्राम में सही होंगी, रेंज में गलत होगी। कई चीजें ऐसी है जो रेंज में सही होगी, ओरिजिनल में गलत होगी। तो यहां यही हो रहा है।
तो यहां ये सही है, यहां ये गलत है, तो भाई कोई पेपर जो है वो इरेजर नहीं है, ये बात भी पार्शियली रॉन्ग है। अब ये दोनों ही अगर गलत हो गई, भाई पार्शियली रॉन्ग को हम गलत मानते हैं, तो अगर ये दोनों ही गलत हो गई तो फिर तो सही हुआ ही क्या। तो इसके लिए आप एक चीज जानो कि दो बातें हैं, यहां भी इरेजर और पेपर है और यहां भी इरेजर और पेपर है। या तो कुछ पेपर इरेजर होंगे या नहीं होंगे, इन दो के अलावा तीसरी कोई कंडीशन हो सकती है क्या? या तो पेपर इरेजर होंगे या नहीं होंगे, दोनों में से कोई एक कंडीशन तो होगी। <coughs> तो ये भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता, ये हो सकता है, नहीं हो सकता, लेकिन आप ये बात बताओ कि दोनों में से कोई एक तो होगा, या तो कुछ इरेजर पेपर होंगे या नहीं होंगे। तो इस केस में ये हमारी आइदर वाली सिचुएशन आ गई कि या तो कथन निष्कर्ष एक या निष्कर्ष दो सत्य होगा, या तो निष्कर्ष एक या निष्कर्ष दो सत्य होगा। ऐसा कब होता है ये भी आप जान लीजिए। जब एक कथन हमें एक निष्कर्ष दे दे, हमें एक निष्कर्ष दे दे कि कुछ ए बी है और एक निष्कर्ष है कि कोई ए बी नहीं है। देखो एक है पॉजिटिव और एक है नेगेटिव, और दोनों के दोनों अगर पार्शियली रॉन्ग हो तो दोनों में से कोई एक सही होगा, दोनों में से कोई एक सही होगा, ये बात आप ध्यान रखना, दोनों में से कोई एक सही होगा, ये बात आप कंफर्म ध्यान रखना कि भाई या तो ए बी होगा <clears throat> या ए बी नहीं होगा, लेकिन दोनों में से एक बात सही होगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ। अगला सवाल था कि कुछ पेपर किताबें हैं, देखो कुछ पेपर जो है वो किताबें हैं, ये किताबें हो गई, और कुछ किताबें कुर्सियां हैं, कुछ किताबें जो हैं वो कुर्सियां हैं, तो कुर्सियां यहां आ जाएगी, कुर्सियां, और कुछ कुर्सियां टेबल है, कुछ कुर्सियां जो है वो टेबल है, तो टेबल यहां आ जाएगी। अब पहली बात, कुछ कुर्सियां पेपर है, कुछ कुर्सियां जो है क्या वो पेपर है क्या? अभी तो नहीं है, लेकिन क्या हो सकती थी क्या? बिल्कुल हो सकती थी। देखो कैसे हो सकती थी, ये हो गए आपके पेपर, ये हो गई किताबें। इसने अपने से कहा था कि कुछ किताबें कुर्सियां हैं, कुछ किताबें कुर्सियां हैं, तो कुछ किताबें कुर्सियां मान लीजिए ये आ जाती, अगर ये कुर्सियां हो जाती तो कुछ किताबें कुर्सियां हैं, ये बात सही है, लेकिन सारे के सारे पेन भी तो आगे, पेपर भी तो आगे थे इसमें, तो ये बात इस जगह तो गलत है लेकिन इस जगह सही है, तो ये बात पार्शियली रॉन्ग है। दूसरा देखो, कोई कुर्सियां पेपर नहीं है, कोई भी कुर्सियां जो है वो पेपर नहीं है, इस केस में तो नहीं है, लेकिन हो सकती थी क्या? बिल्कुल देखो यहाँ हो सकती थी, तो ये बात जो है ये भी पार्शियली रॉन्ग है। मैंने आपको कहा एक पॉजिटिव हो एक नेगेटिव हो और दोनों ही पार्शियली रॉन्ग हो, आंशिक रूप से गलत हो, तो दोनों में से कोई एक पक्का सही होगा। तो ये बात जो है ये यदि या तो निष्कर्ष एक या निष्कर्ष दो सत्य है। ठीक है, आगे चलिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखो।
सारे तारे जो हैं वो सूरज हैं, देखो सारे के सारे तारे जो हैं वो सारे के सारे सूरज हैं, और कुछ सूरज जो है वो ग्रह हैं, कुछ सूरज जो है वो ग्रह हैं, सभी ग्रह जो है वो उपग्रह हैं, सारे के सारे ग्रह जो हैं वो उपग्रह हैं, उपग्रह। अब पहली चीज, कुछ उपग्रह तारे हैं, कुछ उपग्रह जो है वो तारे हैं, है क्या इस कंडीशन में? इस कंडीशन में तो नहीं है, लेकिन क्या हो सकते थे? क्या बिल्कुल हो सकते थे। तारे ये आ जाते, सूरज ये आ जाते, ये ग्रह आ जाते, और इसने कहा सारे ग्रह उपग्रह हैं, तो अगर मैं उपग्रह को इसके ऊपर से भी ले लेता तब भी आप यही कहते हैं कि साहब सारे के सारे ग्रह जो हैं वो सारे के सारे उपग्रह हैं। तो भाई इस केस में क्या सारे के सारे, आप तो एक आध तारे की बात कर रहे हो साहब, ये तो पूरे तारे जो हैं वो उपग्रह हो गए, तो कुछ उपग्रह तारे हैं, ये बात इस केस में तो गलत है, लेकिन इस केस में पूरी तरह सही है। तो ये बात हो गई पार्शियली रॉन्ग। अगला, कोई तारा उपग्रह नहीं है, कोई भी तारा जो है वो उपग्रह नहीं है, कोई तारा उपग्रह इस केस में तो नहीं है, लेकिन इस केस में होगा। कुछ उपग्रह तारे हैं, कुछ उपग्रह तारे हैं, हाँ नहीं थे यहाँ, यहाँ हो गए थे। और कोई तारा उपग्रह नहीं है, इस केस में नहीं है, लेकिन इस केस में, सॉरी, कुछ उपग्रह तारे हैं, कुछ उपग्रह जो है वो तारे हैं, नहीं थे इस केस में, लेकिन इस केस में हो गए। और कोई तारा उपग्रह नहीं है, कोई भी तारा जो है वो उपग्रह नहीं है, इस केस में तो नहीं था, लेकिन इस केस में है। तो ये बात भी पार्शियली रॉन्ग है, ये बात भी पार्शियली रॉन्ग है। तो भाई दोनों में से कोई एक तो सही होगा ना, यदि या तो निष्कर्ष एक, भाई या तो तारा उपग्रह होगा या नहीं होगा, इन दो के अलावा तो सिचुएशन ही नहीं है। मैं आपसे पूछूं आप गुटखा खाते हो क्या, तो आप या तो ये कहोगे कि साहब खाता हूँ, या ये कहोगे साहब नहीं खाता हूँ, तो दोनों में से कोई एक बात तो है, या तो आप खाते होंगे, ऐसा थोड़ी है कि साहब सुबह सुबह एक दो दाने ले लिया और बाकी फ्री कर दिए। चलिए आज इतना ही पढ़ेंगे हम लोग, बाकी बातें जो हैं वो कल की क्लास में देखेंगे। Thank you.